आप सब लोगो ने फॉर्स लेक्चर जो स्टार्ट किया थो तो देखी लिया होगा जिसमें बताया है पूरा प्लान ही कैसे नॉट्बुक बनाओगी अगर नहीं देखा है तो पहले देख लो क्यूंकि आज से जो लेक्चर शुरूज करने जा रहो ना उसमें आपको इस तरीके से बताये का है देख लो फटापट और आगे बढ़ा आज शुलू करना हूं इंडेक्स नमबर चैक्टर नमबर वन स्टाटस्टिक्स अब कोई भी चैक्टर है उसका नाम है इंडेक्स नमबर जैसे तो वह इंडेक्स नमबर है क्या तो सुटेंस पहले मैं यह करने के बतले के अरे सरी क्या शुलू कर दिया समझ महा है तो पहले हम लोग डेफिनेशन डेट करते हैं देख क्या है तो परसंटेश चैंज इन वेल्यू आफ अवेरियाबल एस्स एंडेक्स नमबर है अब आप यह पढ़ो क्या करते हैं ना चिंदा मत्यों यह सब आसानी से समझने के लिए कुछ डिसकस करें और उसके लिए एक सिंपल एक्जामपल ले रहे हैं वो है ज्यान से सुनना है और समझना है जैसे मिल्क जो अमुर मिल्क आपको मिलता है ठेली गें उसका रेट था 26 रुपीज अब वो रेट इंक्रीज हो गया 28 रुपीज सर जी कितना बड़ा तो आप सब बोलोगे सर सेंपल क्वेस्टन है 2 रुपीज इंग्रीज दो रुपए बड़े सर आंसर कैसे आया तो करेंट प्राइज है 28 रुपीज करेंट प्राइज अभी चल रहा है बेस पहले था तो सर जी पहले क्या था 26 रुपीज था वो माइनस कर दो तो मुझे पता चल गया 2 रुपीज इंक्रीज दो रुपए बड़े इतना मुझे पता चला एक और बात करते हैं माचिस मैच बॉक्स वो पहले 50 पैसे में मिलता था मजलब 0.5 रुपीज में मिलता था अब उसका प्राइज हो गया है वन रुपीज सर इसमें भी सीधा पता चल रहा है 0.5 रुपीज इंक्रीज इतना बड़ा है तो यहां पे भी कैसे पता चला सर वन रुपीज माइनस 0.5 रुपीज इंक्रीज पचास पैसे बड़े अगर मैं यह कंपेरिजन करता हूं तो सोचके देखिए स्टूदेंट्स 2 रुपे बड़े मिल्क में पचास पैसे बड़े मैंच बॉक्स जादा पैसे अब करना सर मिल्क बहुत महंगा हुआ यह छिसा पैसे महेंगा हुआ आसा लगता है यह जो मैंने comparison किया current minus base जो अभी चल रहा है और base जो पहले था fix base कुछ है यह जो मैंने compare किया students यह absolute measure है इसको बोलेंगे absolute measure measurement के दो टाइप है एक होता है absolute दूसरा होता है relative measure अब absolute measure से तो ऐसा लगा दो रुपर बड़े जादा बढ़े पचास पैसे बड़े कम बढ़े इतना तो clear है इसको तो कोई problem है नहीं लेकिन students अगर reality देखा जाए तो इससे मुझे reality पता नहीं चल रहा है आप भूबिए कि यह कितना percentage बढ़ा और यह कितना percentage बढ़ा अगर percentage के हिसाब से increase देखोगे तो पता चल जाएगा कि reality क्या है अब हम percentage देखते हैं मान लो यह 26 मेरा base है और base को हम बोलेगे hundred percent अगर 26 hundred percent है तो two rupees कितना percent होगा तो calculation करते हैं two into hundred divided by 26 students यह जो आपको मिलेगा आप fine करोगे तो 7.6 percentage page six के आसपास अभी चाल रहे गंडी नहीं रहेगा seven point six percent के आसपास answer आएगा यानि अगर यह दो रुपए बढ़े तो यह दो रुपए कितना percentage बढ़ा सर जी seven point six percent यहां पर मैं लिख रहा हूं यह seven point six percent increase हुआ यानि milk का जो rate है वो इतना increase हुआ आगे बात करते हैं सर वैसे यहां पर find करो सर यह जो है 100 percent है जो बेस है मेरा hundred percent तो यह point five कितना percent होगा इसका calculation करो zero point five in two hundred divide by point five point five point five cancel hundred percent increase क्या बात है hundred percent increase yes boss देख लो hundred percentage increase सोच लीजिए अब पहले तो ऐसा लगा सबसे पचास पैसे बढ़े यहां पर दो रुपए बढ़े अब परसने दूनने के बाद पता चला अरे सर्जी यह तो seven point six percent बढ़ा यह तो hundred percent पैसा बढ़े क्या तो comparison करोगे तो पता चलेगा यह कौन सा measure है इसको बोलता है relative measure यह absolute measure जिसके पीछे हमने रुपीज का sign लिखा यह रुपीज में है तो यह जो answer आया absolute measure का वो भी रुपीज में है जिसमें minus करके पता चलता है अगर यह kg में होता तो यह kg में answer आता यह लीटर में answer आता तो यह जो मिलता है लीटर लीटर मिटर मिटर फीटर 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 जोड़ी हो in short absolute measure में आप यूनिट लिख सकते हो जब आप relative measure करते हो तो उसके पिछे यूनिट का sign यूनिट का value यूनिट नहीं आता है kg लीटर मीटर रूपीज कुछ नहीं आएगा और यह तो percentage है क्यों into 100 हो गया into 100 हो गया यह बन गया percentage तो percentage में तो और कभी नहीं आता उसमें तो percentage का sign लगता है into 100 गल यानि percentage तो students अगर आप reality देखने जाओ तो इससे reality पता नहीं चलती है यानि absolute measure से मुझे reality पता नहीं चलेगा लेकिन जो relative measure है उससे पता चलेगा कि हाँ अगर increase की बात करो तो यह जाला increase हुआ है इससे वो relative measure से पता चलती है चब यहां तक तो 100% clear हो गया अब इंडेक्स नंबर क्या है तो students इंडेक्स नंबर वही परसंटेज है कौन सा परसंटेज है it's a relative measure यह हमारा relative measure है absolute measure नहीं है यह ध्यान रखना है आप सब लोगों को तो start करते हैं अब relative measure के लिए देखो क्या है इंडेक्स नंबर समझने के लिए बात करेंगे तो पहले तो relative यानि देखो यह current है 28 यहां पर लिगराउं 28 divide by sir base है 26 यह हो गया relative measure यह हो गया relative measure मैंने current को base के साथ compare कि same way यहां पर one rupees को 0.5 के साथ compare करो one divide by 0.5 यह भी हो गया relative measure देखो यह जो था वो हमने सीधा minus कर दिया values को यह है absolute measure यह जो डिवाइड किया current को base के साथ divide किया वो है मेरा relative measure अब यह जो relative measure है इसको इन्टू 100 करो मतलब की उसका percentage find करो relative measure का percentage find करोगे जो मिलेगा उसको बोलेंगे index number यह index number क्या है it's a percentage of relative measure वो relative measure का percentage है जिसको हम बोलते है index number तो index number का i यहां पे लिखा जाता है i is equal to current divided by base in 200 तो जो भी है current का compare इस है base के साथ करो और इन 200 करो तो आपको मिल जाएगा index number तो index number ढूंबना है कि इसका मतलब समझना है तो वो वही है कि relative measure का percentage यानि index number अब आप सोचो कि सर क्यों काम आता है यही reality समझने के लिए अब देख लो ध्यान से अगर मैं यह 28 divided by 26 in 200 करूंगा तो मेरा answer आएगा 107.6 अभी चालू है 6 और आगी चालू रहेगा वो नहीं लिखा है short में अभी समझाने के लिए 107.6 सेम अगर इसको divide into 100 करेगे तो answer आएगा 200 सर्थ 107.6 परसंटेज 200 परसंटेज यह 2 परसंटेज इस मुझे मिले इतना तो काम हो गया यानि index number of this milk is 107.6 and index number for matchbox is 200 परसंटेज यह हुआ index number अब index number से पता क्या चलता है सर्थ कितना increase हुआ यह decrease हुआ यह पता चलता है कैसे यह जो index number आया उसमें से माइनस कर दो 100 अब देखो answer आया 7.6 प्लस में यानि यह increase हुआ देखो हमको पहले से पता था 7.6 परसंट इंक्रीज आंगे दूनने का method सिखाया था 2 रूपीस कितना percentage हो गया था तो इंडेक्स नंबर से कितना परसंट इंक्रीज हुआ वो पता चला से यहां पर 100 माइनस करो सुदेंस answer आया 100 200 माइनस 100 अगें 100 परसंट इंक्रीज पता था 100 परसंट इंक्रीज तो यह index number क्यों चाहिए कितना percentage चेज हुआ वो जानने के लिए जानके करो के क्या तो आपको पता चलना चाहिए सर जी हमारा expense 7.6 परसंट बढ़ चुका है तो इंकम को भी 7.6 परसंट बढ़ाओ वो भी तो जरूरी है तो इसलिए आपको इसकी requirement है गवर्मेंट जब inflation rate decide करती है तो यह सब यूज करेगी पता चलेगा महंगवारी कितनी बढ़ गई है डियरनेस allowance दिना है तो इसका यूज करेगी आएगा future में दिने दिने सब आया index number क्या है वो आज extend करो उसका definition अब आप लोगों को 100% clear हो जाएगा तो index number क्या है सर्फ percentage change है किसका कोई दो कोई दो values दी है कोई particular product के बारे यहां पर price दिया है तो यह दोनों को divide किया तो यह price relative हुआ हम लोग price को P लिखते हैं प्राइज मतलब P अच्छा एक और चीज़ current year यानि अभी latest वाला जो दिया गया है वो current के लिए one use होता है तो यहां पर P one use होता है और base यानि पहले वाला पहले क्या था उसके लिए zero उसका प्राइज रिलेटिव में तो इंडेकस नंबर रिलेटिव उसको इंडेकस नंबर बन गया percentage price relative same way अगर यह दोनों quantity दिया होता एट्वन्टीएट kg एट्वन्टीश kg तो kg-kg compare करता तो quantity compare करता तो लिखता quantity q1 q0 q1 upon q0 into 100 लिखता तो Q1 upon Q0 को relative measure हुआ, कौन सा relative, quantity relative, अब quantity relative, तो index number है क्या, सर्फ current का comparison, past के साथ, current क्या जो दिया है वो, किसके बारे में दिया है, कोई particular product के बारे में, कोई particular thing के बारे में वो दिया गया है, अगर particular thing का current और past दिया है, तो current का comparison past के साथ करो, और उसका percentage find करो, जिसे बोलेंगे index number, अब definition पढ़ो, और clear, देखो दिया answer, the percentage change in the value of, अगया percentage change, in the value of, किस का value, a variable associated with any item, कोई भी item के साथ, जो variable है, a variable associated with any item, ये variable 28 और 26 है, कोई भी item, ये milk है, ये matchbox है, ऐसा कुछ भी हो सकता है, again, the percentage change in the value of, percentage change, value of what, a variable associated with any item, for given period, for given period, given period, यानि ये ये जो अभी period है, 28, current, for given period, compare to, उसको compare करना है, किस से, past, its value in fixed period, यानि this, जो पहले था, so, the, a variable associated with any item, for the given period, यानि current period, compare to its value in fixed period, base period के साथ compare करो, 28 को 26 के साथ compare करो, current compare with base, is called index number, यानि current को base के साथ compare करो, उसका percentage find करो, वो जो percentage है, उसको बोलेंगे index number, जो यहाँ पर percentage मिला, 107.6, that is my index number, 200%, that is my index number, इससे पता क्या चला, कितना percent increase हुआ या decrease हुआ, इस मैंसे मैंने 100 minus कर दिया, तो मुझे पता चल गया, कि 7.5, 7.6% plus मैं आज चला आए, तो increase हुआ, यही 100 minus करने के बाद, अगर minus मैं आज चला था, तो decrease हुआ, ऐसा मानेंगे, जो हम पहले से डून चुके थे, यह है हमारा relative measure, तो absolute measure से पता नहीं चलता है, relative measure से पता चलता है, और इसलिए index number की requirement, अब यह lecture में आप किसे खाली definition सीखे, नहीं, यही base है, अब textbook में से आप लोगों को पता है, कि मैंने वो lecture में बताया था, पहले lecture में, कैसे notebook बनाओगे, कैसे काम करोगे, अगर नहीं देखा है, तो आज भी दीख लो पहले, पहले पहले lecture देखो, फिर यह lecture में काम करना कैसे हो, बता चल जाएगा, अब यह related, आपको जितने भी questions लिखते हैं, जितने भी questions लिखते हैं वो सब questions textbook में से देखो, MCQ में, VSQ में, sums में, कहीं न कहीं यह सब use हुआ होगा, और यह जहां use हुआ है, उसको solve करो, और आपकी notebook perfect बनाओ, आपके लिए बनाओगे, मेरे लिए नहीं, तो students, यहाँ पे मेरा lecture खता, आज के दिन में सिर्फ नहीं तना, next lecture से all आगे कि इसकी तयारी perfect होनी चाहिए, तो मिलते से friends, next lecture में, और तब तक अपने दोस्तों को जोड़ो, और उनको भी लेकिया आओ lecture, फिर से मिलेंगे, time से, बाबाई